नमस्कार दोस्तों क्लास एट महराष्टा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चप्टर नूमबर 11 स्टेटिस्टिक्स हलाकि बाकी किसे भी चप्टर जो हैं वो हो चुके हैं चप्टर नूमबर 11 में सोच रहाता कि अगर मैं ना करूं तो भी आपको समझ में आ जाएगा लेकिन कुछ कमेंट्स की वज़े से हम ये चप्टर जो हैं वो वीडियो के तुरू समझने वाले हैं तो प्रैक्टिस इट 11.1 में कॉशन नूमबर 1 अभी हमें स्वाल करना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेर करें और बेल आइकोन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिपिकेशन मिल जाएं और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें तो देखें क्वेशन नूमबर वन क्या है तो इसका मतलब निचे दियेंगे टेबल में नूमबर आप सेपलिंग्स प्लेंट बाई 30 स्टुडेंट्स तीस स्टुडेंट्स ने हैं कितने प्लेंट्स जो हैं वो लगाये हैं सेपलिंग्स का मतलब होते हैं पोधे तो कितने पोधे जो हैं वो 30 स्टुडेंट्स ने मिलकर लगाये हैं fill in the boxes and find the average number of saplings planted by each student तो जो average हमें find करना है अगर frequency दी गई है तो उसका एक question हमने इससे जो पहले वीडियो लिया है उसमें लिया है फिर भी हम यहाँ पर मितल समझते हैं कैसे solve करना है और फिर हम solve करेंगे अब देखें यहाँ पर दो column जो हैं वो होंगे फिर्स्ट column में एकसाई की value होंगी एकसाई मतलब score होगा इसमें number of saplings इसका मतलब एक पोधा दो पोधे तीन पोधे या चार पोधे मतलब one plant two plant अब number of students if i मतलब frequency इसका मतलब एक plant जो है वो लगाने वाले चार student है कि दो plant लगाने वाले मतलब दो saplings दो पोधे लगाने वाले चे लोग हैं मतलब चे students तीन पोधे लगाने वाले ट्वेल हैं और चार पोधे जो हैं वो लगाने वाले eight students हैं तो हमें average find करना है कि एक student ने average कितना कितने पेड़ जो हैं वो लगाए हैं अब देखे हमें यहां पर एक साइए यह और एक साइका multiplication करना है तो इन दोनों का multiplication करके यहां पर लिखना है तो है 32 अब इन सब के हमें addition करने है तो फोर प्लस ट्वेल प्लस 36 प्लस 32 अब इनकी जो addition होगी वह submission FI XI होगा तो देखे 4 प्लस 266 प्लस 266 प्लस 612 प्लस 2 14 14 को यहां पर लिखना है 4 बार सरी क्यारी वन होगा 1 प्लस 122 प्लस 355 प्लस 3884 अब capital yen की जो value होती है वो submission FI होता है submission FI मतलब frequency की सभी values की addition तो frequency की सभी values की addition जो यहां पर आनी है वो तय है fix है 30 क्यूंकि question में दिया गया है कि यहां पर जो data दिया गया है वो 30 students का है तो जो 30 students है वो frequency की addition आ जाएगे तो हमें यहां पर लिखना है 30 तो submission FI की value 84 हो गई यहन की value 30 हो गए अब हमें formula लिखना है mean का तो mean X bar is equal to submission FI XI divided by capital yen अब यह जो submission होता है submission का मतलब होता है sum तो submission जिसके भी आगे हो आभी देखिए summation FI into XI के आगे है तो इससे पहले तो submission का मतलब इन दोनों का multiplication की जितने भी values हैं उन सभी की sum तो summation FI X का एक value 84 यहां पर लिखना है divided by capital yen 30 तो हमें 84 को 30 से divide करना है तो divide कैसे करना है देखिए 8 और 4 12 तो इन दोनों numbers को 3 से divide होता है तो हम यहां पर अलग से इनका division कर लेते हैं दोनों को 3 से divide होगा 3 10s 30 3 2s 6 6 8-6 2 24 3 8 24 अब 28 को अगर हम 10 से divide करते हैं तो 1 के आगे एक 0 है तो एक डिजिट चोड़कर यहां पर point होगा 2.8 यहां पर आ जाएगा तो X बार जो mean होगा वो होगा 2.8 तो यही इस question में हमें solve करना था आगे और फिल इन दे ब्लैंक से दिन आएगे अवरे नम्ब अप सेप्लिंग प्लिंग प्लिंग इस 2.8 question number 2 देखे तो यहां पर 25 फैमिलीज के उसका नाम यहां पर दिया गया है और इस विलेज में जो 25 फैमिलीज है उनके घर में electricity कितने विनिट जलाई जाती है या जलाई गई है एक मन्त में में मन्त में तो मैं के मन्त में महने में और फैमिलीज में कितना ही है यूनिट्स बिलेक्रिसिटी का यूज हुआ है वो यहां पर दिया गया है तो हम टेबल से ही समझेंगे electricity used येक साए और नमबर आप फैमिलीज येफाए अब electricity used का मतलब यहां पर 30 यूनिट्स की electricity 45 यूनिट्स की electricity तो 30 यूनिट जितने गरों में electricity जलाई गई है वो नमबर आप फैमिलीज हैं एट गर है 75 यूनिट्स पांच गरों में और 90 यूनिट्स त्री गरों में electricity का यूज हुआ है तो यहां पर जो नमबर से स्कोर्स वो एक साइके हैं और यह फैमिलीज हैं यह 5 तो इन दोनों का मल्टिप्लिकेशन हमें यहां पर लिखना है तो 30 इन्टु 7 7 इन्टु 3 21 210 45 इन्टु 2 90 होगा 60 इन्टु 8 48 और यहां का एक 0 75 को 5 से मल्टिप्लाई करना है तो 5 5 जा 25 कैरे 2 5 7 जा 35 प्लस 2 37 और 9 30 27 9 30 0 0 270 अब हमें यहां पर जितनी भी वैल्यूस हैं इन सभी की अडिशन करने हैं तो आप इजली इन सभी की अडिशन कर सकते हैं तो आप करके देखिए यह जो अडिशन है वो आएगा 1425 और जो 25 फैमिलीज हैं नमबरा फैमिलीज वो यन की वैली हो होगी तो हमें यहां पर समिशन एक साथ 1425 और कैपिटल यन की वैल्यू 25 लेनी है तो जो कॉश्चन से हैं कॉश्चन क्या क्या है देखिए कितने फैमिलीज ने 45 उनिट इलेक्रिसिटी यूज की है तो टेबल के जरी हम यहां पर बता सकते हैं 45 उनिट यूज करने वाले टू फैमिलीज है तो इनका अंसर होगा टू तो फर्स्ट कॉश्चन का अंसर टू फैमिलीज अब सेकंड स्कोर दफ्रिक्वेंसी ओफ विच इस फाइव तो ऐसा स्कोर बताएए जिसकी प्रिक्वेंसी फाइव है तो फाइव फ्रिक्वेंसी जो है वो 75 उनिट्स की है तो हमें यहां पर लिखना होगा 75 उनिट्स 75 उनिट्स अब कुश्चन नमबर 3 देखें फ्रिक्वेंड क कैपिटल यम एंड समिशन एफ फाइए एकसा है तो कैपिटल यम की वेलीओ हमने फाइट कर ली है और समिशन एफ यम की भी वेलीओ हमने फाइंड कर लिए तो यही वैल्यूज हमें लिखना है अंसर में क्यापिटल एन इस इकल टो 25 समेशन एफ एकसा इस इकल टो 1425 तो हम यहाँ पे क्यापिटल एन 25 समेशन एफ एकसा 1425 लिखना है अब देखिए क्वेशन नूंबर 4 क्या पूचा गया है find the mean of the electricity used by each family in the month of माई माई के माईने में हर फैमिले में average कितना कितनी electricity का use किया गया है तो mean का पहले हमें formula लिखना है mean x-bar is equal to summation fi xi divided by capital yen अब summation fi xi की जो value है वो हमने यहाँ पे find कर लिए 1425 तो यह जो value है वो हमें यहाँ पे लिखना है 1,425 divided by capital yen capital yen के value है 25 तो 1,425 को 25 से divided करना है तो 25 5 जा 125 142 से अगर हम 25 मैनस करते हैं तो 142 मैनस 125 तो यहाँ पे होगा 7 यहाँ पे 1 17 और यहाँ का 5 तो फिर 25 सेवन जा 125 तो 57 यूनिट्स जो हैं वो average ली हरे गर्मी यूज किये गए हैं अब जो average होता है उसे हम mean भी कहते हैं mean और average वही है तो average का होता है कि suppose हमें 3 values का average find करना है तो suppose values है 5, 7 और 6 तो इन सबके addition करके हमें 3 से divide करना होगा तो इसका मतलब यह था है कि suppose 3 लोग हैं जिनके पास 5 रूपीज, 7 रूपीज और 6 रूपीज हैं तो उनके हमें collect करना है तो इन तीनों के addition करेंगे हम तो 21 रूपीज आ जाएंगे उन्हें हमें 3 से divide करना है तो 7 रूपीज हर एक को मिल जाएंगे तो हर एक के पास जितने हैं वो सभी collect करना है और वो सभी में equal बाटना है यह होता है average का real meaning तो हर एक के उपर कितने आ जाएंगे average लिसराशरी तो यह होता है mean या average तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों आगे का जो part होगा वो हम next video में लेंगे जिसमें हमें telemarks का use करके questions जो हैं वो solve करने है तो वीडियो वाच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद